सो गाइस, हमारे पास आ चुका है डिजिटेक का DTR 520BH tripod और ये tripod दोस्तों मैंने अपने पर्सनल यूज के लिए परचेज किया है, ये कोई भी स्पॉन्सर वीडियो नहीं है। तो चलिए देखते हैं दोस्तों बॉक्स के अंदर आपको क्या क्या मिलता है और ये कैसा प्रोडक्ट है, और वीडियो के एंड में मैं आपको बताऊंगा कि क्या आपको ये प्रोडक्ट परचेज करना चाहिए या नहीं। तो गाइस, बॉक्स के अंदर आपको ये इस तरह की पैकिंग के अंदर tripod मिलता है, जिसको आप ट्रैवलिंग के दौरान इजीली कैरी कर सकते हैं। ये एक एक्सटेंशन रोड दी हुई है और साथ में ये एक स्क्रू दे रखा है इस एक्सटेंशन रोड को कनेक्ट करने के लिए। इसके अलावा ये एक एलन की मिल जाती है। सो गाइस, ये देख सकते हैं ये हमारा tripod है। tripod को बॉक्स में इजीली पैक करने के लिए इसको उल्टा इस तरह से पैक किया गया था, तो हम इसको इस तरह से सीधा पहले करेंगे। tripod का ऊपर का मैकेनिज्म दोस्तों एक कवर के साथ ऐसे पैक किया हुआ है ताकि इसके अंदर डस्ट ना जाए और ये मैकेनिज्म खराब ना हो। सो गाइस, जब आप इस tripod को होल्ड करते हैं तो ये ना ज़्यादा हैवी है और ना ही ज़्यादा लाइट है। इसका जो टोटल वेट है वो 7 kg का है और इसकी जो बॉडी है दोस्तों ये एल्यूमिनियम बॉडी है। इस tripod के अंदर दोस्तों ऊपर की तरफ आपको यहाँ पे बॉल हेड मिलता है, जिसको आप अपने अकॉर्डिंग किसी भी डायरेक्शन में मूव कर सकते हैं। ऊपर की तरफ यहाँ पे आप DSLR directly लगा सकते हैं, इस पेच के अंदर आप DSLR को फिट कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको मोबाइल फोन इसमें सेट करना है तो उसके लिए आपको इस टाइप का एक कनेक्टर लेना पड़ेगा, जिसको आपको यहाँ पे फिक्स करना पड़ेगा और उसके बाद इसमें आप अपने मोबाइल फोन को यूज कर सकते हैं। tripod के हेड में जितनी भी नोब्स आपको देखने को मिलेंगी ये काफी स्मूथली वर्क करती हैं, जो कि आपको एक प्रीमियम क्वालिटी का फील देती हैं। tripod हेड में आपको नीचे की तरफ यहाँ पे एक मार्क मिलता है और ये यहाँ पे एंगल शो किए गए हैं जो कि 360 डिग्री तक हैं। जब आप इस नोब को ओपन करते हैं तो आप इस पूरे हेड को 360 डिग्री पे रोटेट कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आप हेड की जो हाइट है उसको भी 1 फीट तक ऊपर या नीचे एडजस्ट कर सकते हैं। इस tripod के अंदर दोस्तों आपको एक और फीचर मिल जाता है, जिससे आप किसी भी प्रोडक्ट को अगर आपको रिव्यू करना है तो उसका आप टॉप व्यू ले सकते हैं। तो इस तरह से आपको इसकी सेटिंग करनी है और इसके अलावा आप इसको 360 डिग्री पे रोटेट भी कर सकते हैं इस तरह से। tripod की लेग्स में यहाँ पे आपको एक पुश बटन मिलता है, जिसको पुश करके आप इसकी लेग्स को इस तरह से स्ट्रेट कर सकते हैं बिल्कुल। और अगर आप इसको थोड़ा सा नीचे पुश करेंगे तो आपको फर्स्ट यहाँ पे लॉक मिल जाता है, तो इतना आप इसको इस एंगल पे एडजस्ट कर सकते हैं। और उसके अलावा अगर आप दूसरे लॉक में जाएंगे तो इसको इस एंगल में एडजस्ट कर सकते हैं। tripod लेग्स में नीचे की तरफ यहाँ पे रबड़ मिलती है जो कि आपके tripod को अच्छा ग्रिप देती है। और इसके साथ ही दोस्तों हर एक लेग में आपको ये 3 लॉक्स मिलते हैं, जिससे आप इस tripod की हाइट को एडजस्ट कर सकते हैं। tripod की जो टोटल हाइट है दोस्तों वो 4.5 फीट है। अगर आपको इससे भी ज्यादा हाइट चाहिए तो आप इसके हेड को इस तरह से हाइट बढ़ाने के लिए यूज कर सकते हैं। और इसकी जो टोटल हाइट होएगी दोस्तों, अभी मैं आपको दिखाता हूँ, मेरी जो हाइट है 5 फीट 9 इंच के आसपास है, तो ये जो है 6 फीट से भी ऊपर का tripod अभी बन चुका है। इस tripod का दोस्तों एक और फीचर जो मुझे पर्सनली बहुत अच्छा लगा कि इस tripod को आप monopod के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं। तो उसके लिए सिंपली इसकी एक लेग को इस तरह से आप रोटेट कीजिए और ये लेग बाहर निकल आएगी।
और अब इस तरह से यहाँ से ओपन करके आप इसके हेड को बाहर निकाल लीजिए। ट्राइपॉड के साथ दोस्तों एक स्क्रू मिलता है, इस स्क्रू को आप इस तरह से हेड के नीचे भी लगा दीजिए और इसी तरह से स्क्रू की दूसरी साइड में ये लेग ऐसे फिक्स कर लीजिए। और इस तरह से दोस्तों आप इस ट्राइपॉड को एक मोनोपोड की तरह भी यूज कर सकते हैं। So guys, low angle shooting के लिए भी आप इस ट्राइपॉड को यूज कर सकते हैं। तो अभी इसकी हाइट मैंने बिल्कुल कम कर दी है, तो आप देख सकते हैं ये मेरे नी के बराबर की हाइट का भी हो गया है। तो अगर आपको इस ट्राइपॉड से लो एंगल शॉट्स लेने हैं तो आप वो इजीली ले सकते हैं। इस ट्राइपॉड के अंदर दोस्तों एक और फीचर है जिसकी हेल्प से बिल्कुल लो एंगल शॉट्स आप ले सकते हैं। तो उसके लिए सिंपली आपको इस ट्राइपॉड हेड को ऐसे बाहर निकालना है और इसके बाद इसको उल्टा करके यहाँ से नीचे की तरफ से ऐसे इसके अंदर फिक्स कर देना है। और इसके बाद दोस्तों इसकी लेग्स को एडजस्ट करके आप अपने एंगल को अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं। सो ये आप देख सकते हैं इसकी बिल्कुल लो एंगल शूटिंग आप इससे कर सकते हैं। सो गाइस, अगर हम प्राइस रेंज की बात करें तो 6000 रुपीज की रेंज में आपको ये प्रोडक्ट अमेज़न पे मिल जाएगा। और इसकी जो क्वालिटी है दोस्तों काफी अच्छी मुझे पर्सनली लगी, ये प्रीमियम क्वालिटी का प्रोडक्ट है। सो गाइस, अब हम बात करते हैं कि इस प्रोडक्ट को किसको परचेज करना चाहिए। तो अगर आप एक प्रोफेशनल फोटोग्राफर हैं, प्रोफेशनल वीडियो शूट करते हैं तो आपके लिए बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट होगा। लेकिन दोस्तों अगर आपने अभी अभी यूट्यूब चैनल शुरू किया है या फिर शुरू करने का सोच रहे हैं तो आपको इतना महंगा ट्राइपॉड लेने की जरूरत नहीं है। आप सिंपली 1000 या 2000 रुपीस की रेंज में जो ट्राइपॉड आते हैं आप उनसे भी वीडियो शूट कर सकते हैं, अगर आप मेरी तरह एक जगह बैठ के वीडियो शूट करना चाहते हैं तो। अगर आपको कोई डिफरेंट डिफरेंट एंगल से वीडियो शूटिंग करनी है तो डेफिनेटली आपको ये प्रोडक्ट कंसिडर करना चाहिए। सो गाइस, आज की इस वीडियो में इतना ही। I hope ये वीडियो आप सबको अच्छा लगा होगा। अगर आप कोई भी क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो कमेंट कीजिए। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ऐसी और टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।